वहां से विदा होकर ईसा अपने शिश्यों के साथ अपने नगर आए जब विश्राम दिवस आया तो वे सभागरह में शिक्षा देने लगे बहुत से लोग सुन रहे थे और अचम्भे में पढ़कर कहते थे यह सब इसे कहां से मिला यह कौन सा ग्यान है जो इसे दिया गया है यह जो महान चमतकार दिखाता है वे क्या हैं क्या यह वही बढ़े नहीं है मर्यम का बेटा याकुब यूसुफ यूदस और सीमोन का भाई क्या इसकी बहने हमारे ही बीच नहीं रहती और वे इसा में विश्वास नहीं कर सके इसा ने उनसे कहा अपने नगर अपने कुटुम्ब और अपने घर में नभी का आदर नहीं होता वे वहां कोई जमतकार नहीं कर सके उन्होंने किवल थोड़े से रोगियों पर हाथ रख कर उन्हें अच्छा किया उन लोगों के अविश्वास पर इसा को बड़ा आश्चर्य हुआ